हिमाचल प्रदेश राज्य संस्तापना सुवर्ण महुत्सवा अंगवागी राष्ट्रपती रामनात कोविन इंडू अल्लीना विधान सभिया विशेश अधिवेशना उद्देशसी भाषना मन्डि दरू हिमाचल प्रदेश राज्य स्थापने गुंडा नंतर अनेक महनियरू राज्य मतू देशदा अभिरू दिगे अपार कोड़ गे निडिद्दारे हागे सेने यल्लू राज्य दा वीर योधरू तम्म शोर्य द मूलक देशक्के कीर्थी तंदिद्दारे राज्यवू शैक्षणिक क्रीडा वल्यदल्लू प्रगती साधुसित तिरुवदू हेम्मेय विश्यवागिदे यंदरू हिमाचल विधानसभियल्ली आयवत्तु वर्षगळल्ली अनेक महत्वद मसूदेगलू अंगी कारगोंडिवे आर्थपूर्ण चर्चगळू नड़दिवे देशदा मोदल कागदा रहिता सदना यंब कीर्तिगू इविधानसभे पात्रवागिदे प्लास्टिक निशेधा सार्वजनिक स्थलगलली धूम पाना निशेधा मुन्तादा प्रमुख मसूदेगल मुलका परिसरा मत्तू स्वच्चते कापाडूवली विधानसभे क्रमगलन्नू तेगदु कुणडिदे हिमाचल प्रदेश हदी नेंट वर्षा मेल पट्टा यल्लरिगू कोविड लसे के या मुदला डोस्कलनू नीडिदा मुदला राजवेन सिर्वुदू हेम्मे अविश्यवागिदे यंदरो जानते हैं एक जिले का नाम सिर्मौर भी है मेरी शुब कामना है कि पूरा हिमाचल प्रदेश एक दिन विकास के पहमाने पर भारत का सिर्मौर बने मुझे विश्वास है कि 2047 में जब हमारे देशवासी आजादी की सताप्ती मनाएंगे और हिमाचल प्रदेश अपनी इस्थापना के 75 वर्स संपर्न होने के समारो मनाएगा तब तक यह राज विश्व इस्तरी विकास और सम्रदी का आदर्स प्रस्तुत कर रहा होगा हिमाचल प्रदेश की स्वान जयनती के उपलक्ष में लोक तंत्र के इस मंदिर में आप सब के प्रती मैं यह सुव कामना व्यक्त करता हूँ कि अपनी लोक तंत्रिक विरासत वस्वस्थ परंपराओं को निरंतर मजबूत बनाते हुए आप सब अपने राजि को खुशाली की वोलंदियों पर ले जाए हिमाचल प्रदेश द्वारा पूर्ण राजि का दर्जा प्राप्त करने की स्वर्ण जन्ती पर आप सब को एक बार फिर हर्दिक बधाई धन्वार जैहिंत हिमाचल प्रदेशा मुख्यमंत्वी जैराम ठाकूर स्पीकर शासकरू मातितर गण्यरू उपस्तितरी दरू